तो दोस्तों, इस video में हम आपको बताएंगे कि आप paytm me bank kaise jode सकते हैं और अपना upi pin kaise set कर सकते हैं, वो भी बिना एटीएम कार्ड के। और दोस्तों, अगर आप paytm में ये दो काम कर लेते हैं तो आप बहुत ही आसानी से paytm से कहीं भी पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं और अपना बैंक बैलेंस भी चेक कर सकते हैं। तो अगर दोस्तों आप जो है paytm में बैंक जोड़ना सीखना चाहते हैं और अपना upi pin set करना सीखना चाहते हैं तो आप इस video को लास्ट तक ज़रूर देखना। अगर दोस्तों आपको video पसंद आए तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों फटाफट से video को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले paytm application को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ कॉर्नर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा यूपीआई एंड पेमेंट सेटिंग का। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों हम जो है सबसे पहले इसमें अपना bank account जोड़ेंगे। तो दोस्तों bank account जोड़ने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ add bank account पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको अपना बैंक जो है सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा जो बैंक है पंजाब नेशनल बैंक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं जो है इस बैंक को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपका bank account जो है ऑटोमेटिक यहाँ paytm में ऐड हो जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं हमारा जो है बैंक है यहाँ पे ऐड हो चुका है पंजाब नेशनल बैंक। उसके बाद दोस्तों अब हमें इस बैंक का जो है upi pin set करना है। और दोस्तों जैसे ही हम upi pin set कर लेते हैं तो हम बहुत ही आसानी से paytm से जो है पैसे ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो दोस्तों upi pin set करने के लिए सिंपल से आपको यहाँ इस बैंक पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा upi pin. तो यहाँ पर दोस्तों आपको सेट पिन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको दो ऑप्शन दिख रहा होगा, use debit card, use Aadhaar card. तो यहाँ पर दोस्तों आपको यूज आधार कार्ड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको इस बॉक्स को चेक कर देना है। उसके बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो है अपने आधार नंबर के शुरुआती के छः अंक जो है यहाँ पर आपको डाल देने हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं जो है अपने आधार के शुरुआती के छः अंक यहाँ पे डाल देता हूँ।
उसके बाद दोस्तों आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके जो है आधार नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा जो है ओटीपी आ चुका है, तो आपको ओटीपी को यहाँ पर फिल कर देना है। और यहाँ पे दोस्तों जो हमारा ओटीपी है ऑटोमेटिक फिल हो गया है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ डन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके बैंक की तरफ से एक ओटीपी आएगा। उसके बाद आपको इसे भी इसमें डालना है। तो यहाँ पर दोस्तों हम थोड़ी देर वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा जो ओटीपी है यहाँ पर आ चुका है, मैं इसे डाल देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से डन कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर छः अंकों का यूपीआई पिन सेट कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं जो है एक यूपीआई पिन यहाँ पर सेट कर लेता हूँ। पिन डाल लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से डन करना है। उसके बाद दोस्तों आपको वापस से उसी पिन को आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपको यहाँ डन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा जो यूपीआई पिन है सक्सेसफुली सेट हो चुका है। और यहाँ पे दोस्तों हम बैक आ जाते हैं। उसके बाद दोस्तों मैं जो है आपको अपने बैंक का बैलेंस यहाँ से चेक करके दिखा देता हूँ paytm से। तो यहाँ पर दोस्तों मैं जो है बैक आ जाता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ बैलेंस एंड हिस्ट्री पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से अब जो है मैं आपको बैंक बैलेंस चेक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं हमारा जो बैंक है पंजाब नेशनल बैंक, और यहाँ इसके ठीक सामने यहाँ पर लिखा हुआ है चेक बैलेंस। तो आपको सिंपल सा इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों अभी हमने जो यूपीआई पिन सेट किया है आपको सिंपल सा उस यूपीआई पिन को यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ डन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं हमारे पंजाब नेशनल बैंक में जितना भी बैलेंस है यहाँ पर शो होने लगा। तो यहाँ पर दोस्तों अब जो है आप अपने paytm से कहीं भी पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।